नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बीते दिनों गुजरात के तापी में निर्माणाधीन ब्रिज टूटकर धराशायी हो गया था। इसके बाद सूरत में तापी नदी पर बने एक ब्रिज भी सड़क पर धंस गई। इस सड़क को बनाने में 110 करोड़ रुपए खर्च हुए। इसी के साथ सूरत के वडोदरा इलाके में एक महीने पहले बने अंडरपास ब्रिज की ऊपरी सड़क पर गड्ढा हो गया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। वीडियो सामने आने के बाद कांग्रेस नेताओं ने ट्वीट कर गुजरात सरकार पर तंज कसा और अंडरपास ब्रिज बनाने में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। दरअसल सूरत बारडोली रोड पर बने अंडरपास ब्रिज, जिसकी लागत तकरीबन 110 करोड़ है। अंडरपास ब्रिज एक महीने पहले ही गुजरात के गृह राज्य मंत्री हर्ष सांघवी ने इसका लोकार्पण किया था। इस अंडरपास ब्रिज को शुरू हुए अभी एक महीना ही हुआ था कि ब्रिज के ऊपर सड़क पर एक गड्ढा हो गया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। वायरल वीडियो को ट्वीट करते हुए गुजरात कांग्रेस के नेता अर्जुन मोढवाडिया ने गुजरात सरकार पर अंडरपास ब्रिज बनाने में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। जिस जगह ब्रिज पर गड्ढा हुआ है उसके नीचे से ब्रिज का पानी निकलने के लिए अंडरग्राउंड गटर लाइन बनाई गई है। वीडियो वायरल होने के बाद सरकारी तंत्र हरकत में आया और बैरिकेडिंग कर गड्ढे को बंद कर दिया गया। जिस जगह गड्ढा हुआ है उसे मटेरियल से भर दिया गया है और पॉलीथीन लगा दी गई है ताकि किसी को कुछ नजर न आए। वडोदरा में रहने वाले विजय बाघेला ने कहा है कि जब अंडरपास ब्रिज बनाने में सरकार करोड़ों रुपए खर्च करती है तो इस तरह की चीजें सामने क्यों आती हैं। यह सीधे तौर पर अंडरपास बनाने में भ्रष्टाचार का संकेत है। जब अंडरपास बन रहा था तभी अधिकारियों को ध्यान देना था, किस तरह का मटेरियल यूज हो रहा है इस पर भी नजर रखनी थी। वडोदरा इलाके के रहने वाले प्रतीक ने बताया कि 110 करोड़ रुपए की लागत से बने इस अंडरपास ब्रिज में सीधे तौर पर भाजपा सरकार ने भ्रष्टाचार किया है और यह कोई पहली बार नहीं है। सूरत में भी इसी तरह के ब्रिज बना था और टूट गया था और तापी में भी एक ब्रिज टूट गया। अब इस अंडरपास ब्रिज के ऊपर भी गड्ढा बन गया। तो आखिर यह सब कैसे हो रहा है? यह सब भ्रष्टाचार नहीं तो और क्या है।